हेलो फ्रेंज, दोस्तों कई बार हमारे स्किन को सुन्दर बनाने के लिए हमें उसे अच्छे तरीके से स्क्रब करना पड़ता है ताकि हमारी तुचा की सारी डर्ड और इंप्योर्टीज दूर हो जाएं ठीक उसी तरीके से हमारे होटो को मुलायम और गुलावी बनाने के लिए हमें स्क्रबिंग की ज़रत पड़ती है आईए जानते हैं आज एक ऐसे स्क्रब को बनाने की विधी के बारे में जो आपके लिए सबसे ज्यादा बहतर है होटो को मुलायम और पिंक बनाने के लिए काफी अच्छा है और इसका इस्तेमार आप घर पर घर बैठे ही कर सकते हैं इसे बनाने के लिए आपको रेगूलर चीनी जिस चीनी का इस्तेमाल आप घर पर करते हैं वो चीनी और नीमबू के रस का जरूरत है एक नीमबू के रस के अंदर पिसी हुई चीनी मिलाईए और इसे अच्छे तरीके से अपने होटो पर स्क्रब करिए क्योंकि निम्बू के अंदर bleaching agent होते हैं इसलिए होटो के काले पन को दूर करके होटो को मुलायम बनाने में और उन्हें पिंक बनाने में काफी ज्यादा मदद करते हैं राब को सोने से पहले इस प्रकेरिया को हर रोज करिए धीरे धीरे आपके होटो का काला पंदूर हो जाएगा होट मुलायम और सॉफ्ट होकर पिंक हो जाएंगे इसलिए इसे ट्राइ जरूर करिए सो दोस्तों अगर काले और भद्दे होटो से परिशान आ गए हैं तो इस लिप स्क्रब को जरूर तयार करिए मेरी ब्यूटी और हेल्थ से रिलेटिड वीडियोस को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजिए